आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू और shimla mirch ki sabji. ये बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी है, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रियंका, एक बार फिर से kalpnakitchenmagic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सब्जी को बनाने के लिए हमने प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक, टमाटर और शिमला मिर्च को काट कर ले लिया है। अब हम चलते हैं अपनी गैस की तरफ। गैस को ऑन करके हम उसके ऊपर कढ़ाई रख देंगे और जैसे ही हमारी कढ़ाई गर्म हो जाएगी हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल को ऐड कर देंगे और तेल के गर्म होते ही हम इसमें जीरा और हींग को ऐड कर देंगे। जैसे ही हमारा जीरा भुन जाएगा हम इसमें अपनी प्याज को डाल देंगे। प्याज के ऐड करने के बाद साथ ही हम इसमें लहसुन को डाल देंगे और इन्हें लगातार चलाते हुए नरम होने तक भून लेंगे। यहाँ पर हम अपनी गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और जैसे ही हमारी प्याज नरम हो जाएगी हम इसमें अपनी हरी मिर्च को ऐड कर देंगे। मिर्च के बाद हम इसमें अपने टमाटर डाल देंगे और साथ ही एक टेबल स्पून नमक को डाल देंगे। नमक को डालने के बाद हम इसमें एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च का पाउडर डालने से सब्जी में बहुत ही अच्छा कलर आता है। और अब हम इनको तब तक भूनेंगे जब तक हमारे टमाटर नरम नहीं हो जाते। और जैसे ही हमारे टमाटर भुन जाएंगे इनसे तेल भी अलग होता दिखाई देगा। टमाटर हमारे भुन चुके हैं और इन्होंने तेल को भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें अपनी शिमला मिर्च को ऐड कर देंगे। शिमला मिर्च को ऐड करने के बाद हम अपनी गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इन्हें दो मिनट चलाते हुए भून लेंगे। शिमला मिर्च को दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें अपने बाकी के मसाले ऐड करेंगे। अब हम सब्जी में ऐड करेंगे एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून तीखी लाल मिर्च का पाउडर, एक टेबल स्पून अमचूर का पाउडर। इन मसालों को सब्जी में डालने के बाद हम अपनी सब्जी को अच्छे से चला देंगे। यहाँ पर हम अपनी सब्जी में पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। सब्जी हमारी अच्छे से चल चुकी है। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ढककर कुक कर लेंगे। चार से पाँच मिनट बाद हम अपनी कढ़ाई का ढक्कन हटा देंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से फिर से चला देंगे। और ये देखिए शिमला मिर्च भी हमारी अस्सी परसेंट तक कुक हो चुकी हैं। अब हम शिमला मिर्च में आलू को ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर बॉईल आलू को चाकोर साइज़ में काट कर लिया है। आलू को ऐड करने के बाद अब हम इन सभी सब्जियों को अच्छे तरीके से चला देंगे और मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए ढककर कुक कर लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद हम अपनी कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे और अपनी सब्जी को चला देंगे। सब्जी को अच्छे तरीके से चलाने के बाद अब हम इसमें लास्ट में एक टेबल स्पून गरम मसाला डाल देंगे। सब्जी में लास्ट में गरम मसाला डालने से सब्जी में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और अब हमारी सब्जी बनकर तैयार है। अब हम अपनी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सब्जी को सर्व के लिए एक बर्तन में बाहर निकाल लेंगे। इस प्रकार हमारी आठ से दस मिनट में झटपट बनने वाली aloo shimla mirch ki sabji बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप इन्हें लाइक व शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।